आज की वीडियो को स्पॉंसर किया है रेड गियर ने अब रेड गियर का हम रिव्यू करने वाले हैं एक वेकनिकल कीबूर्ड जिसका नाम है रेड गियर इन्वेडर एमके एट एट वन और अगर आप ये कीबूर्ड चाहते हैं कि आपके घर में पहुंच जाए और मैं इसक से पहले मैं वीडियो स्टार्ट करूँ मैं आपको बता दू हमारी टीम एक e-sports event होस्ट कर रही है उसमें all over idea कोई भी पाट ले सकता है तो अगर आप CSGO के कीड़े हो और आप CSGO बहुत ही जबरदस्त खेलते हो और आपको CSGO में कोई पचाल ने सकता तो लिंक डिस्क्रिप कीबोड है मेरी नजर में अब मैं इसे बहतरीन क्यों कह रहा हूं तो आप खुद देख सकते हैं पहली बात तो कीबोड की बिल्ड क्वालिटी जो है वो बहतरीन है अब मैंने जो कीबोड यह है यह मुझे मिला था रडियर की तरफ से लगभग एक हफता पहले एक हफता हो स्टाइब आप जाते हैं और आप आप यह घर में चीज़ आ रही है तो यह जो कीबोड इसको चेक है कि भांक्षानल है या नही पर किया है यह जो कीबोड यह पूरा तरीक से आप मुझे से प्यार हो चुका हैई इसकी बात तो कीबोड की जो हाइल आइट है वह यह नहीं केल ब्राउन के अंदर ऐसी क्या खास बात है इसकी टेक्टाइल फिल होती है टेक्टाइल बंप होता है वह जो तुमारा ब्लू सुचिछ उनके मुकाबले काफी अलग होता है तरीका से आप प्रैक्टिकली दबाकर देखोगे जिसका के टेस्ट मेने विडियो के end में किया काफी मोटी इसी आवाज होती है एक तरीके से आपको सैटिस्फाइंग ठिक जू होती है या तो अगर आप ज़्यादा जूरते हिट कर रहे हो तो चलो ठिक आवाज हैगी लेकिन अगर आप नॉर्मली हिट कर रहे हो तो लगभग आपको आवाज आएगी यह नहीं काफी और मुझे रेडियर को यहाँ पर धन्यवाद मुलना है और बहुत ही जादा मतलब बहुत ही जादा एक तरीके से यह लोग ट्रांसपेरेंट अपने कस्टमर्स के लिए चुकि देखो काई मैंने ऐसे बहुत सारे कीबोर्ड देखें बहुत सारे मेकैनिकल कीबोर्ड देख खाते तक नहीं है बस लिए ब्लू सुचिज यहाँ पर यूट्यूबर भी ऐसे हैं कुछ कुछ जो बोलते हैं कि इसके अंदर ब्लू सुचिज आप वो यह नहीं बताएंगे कौन से ब्लू सुचिज है चैरी एमेक्स हैं केल है ओटे मू है कुछ नहीं बताएंगे आपको बस यह बोलने के blue switches जो की misleading हो गया लेकिन red gear ने जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो सामने सामने मतलब जो तुम्हारा बड़ा सा cover होता है गत्ता होता है पेटी होती है keyboard की सामने सामने लिखाव है कि इसके अंदर kale brown switches है ठीक है अब लोग kale को mention इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि यह Cherry MX की Chinese rapper का एक तरीके से ठीक है एक तरीके से समझ लो उसका Chinese version है क्योंकि अगर आप Cherry MX brown खरीदने जाओ गो तो वो बहुत महेंगा पड़ता है जातर आपको HyperX Corsair या Razor के तो चलो छोड़ दो महेंगे महेंगे keyboard में आपको देखने को मिलेगा लेकिन यहाँ पर आप उसको feel करना चाहते हो तो आप kale brown switches के लिए यह mechanical red gear का invader MK881 keyboard खरीद सकते हो या फिर giveaway में जीत सकते हो जो कि कोई एक बंदा ही जीतेगा तो अब मैं इसकी बात कर लेता हूं इसकी specification क्या क्या है मैंने brown switches के बारे में बता दिया है वीडियो के end में मैंने sound testing भी की वी है blue के साथ kale blue और kale brown की मैंने testing की वी है आपको देख लेना कौन सा पसंद आता है या अपने personal choice के उपर रता है पहली बात तो keyboard के look and feel से आप देख सकते हो feel तो नहीं कर सकते look से आप देख सकते हो यह full size keyboard है मेरे पास जो एक personal circle का gaming keyboard है वो एक 10 keyless keyboard है मतलब उसमें numpad वाला जो portion है वो नहीं है सिर्फ arrow की इस तक ही वो C में था है लेकिन यह आपको same price में बलकि उससे कम price में full size keyboard मिल रहा है full size keyboard है metal back plate है मिल जाती है आपको जो की काफिस को rigid बनाती है cable इसकी अच्छी खासी लंबी है और इसमें पूरी braided cable यूज की गई है braided cable के साथ-साथ इसका USB connector है वो gold braided है तो यानि जो normal keyboard के अंदर आपको देखने को मिलता है वो सारी functionality इसके अंदर है साथ ही साथ keyboard की पीछे की तरफ आपको cable routing space या cable manage करने के लिए जो routing area दिया रहता है वो भी दिया हुआ यानि अगर आप cable को थोड़ा manage करना चाते हो आपने चाते कि keyboard के center से cable होती भी जाए थोड़ा left से थोड़ा right से वो सब करना चाते हो तो आपके लिए वहाँ पे space dv या वो सब भी कर सकते हो उपर से keyboard के जो feet जो stands है जिनसे आप keyboard को थोड़ा सा uplift करते हो और जो normal size के जो normal stands भी होते है जिनसे आप keyboard को थोड़ा सा उठाते हो तो दोनों में आपको rubber देखने को मिल जाता है कुछ-कुछ keyboard ऐसे होते हैं जिन में plastic का stands होते हैं पीछे पे जो कि आप अगर table पर यूस करते हो और table पे आपका table की surface बहुत ही चिखनी है बहुत ही smooth है तो वो फिसलता है तो बिल्कुल नहीं फिसलेगा और बैक पर आप देख सकते हो red gear की branding की वही है और एक चीज में आपको बता दूँ देखो जो चोट-चोटी चीजों का यहां पर इनोंने ध्यान रखा है वह बहुत अच्छी वाली वाद है इसमें किसी किसी में कीबोर्ड में फ्लैक्स बहुत ज़्याद होता है वाला लचील आसा कीबोर्ड होता है तो उतना build quality बेकार होती है लेकिन इसमें काफी कुछ ध्यान रखा गया है ठीक है अब बेर को देखो red gear ने पैसा नहीं दिया इसा बूलने का लेकिन यह giveaway में जाने वाला कीबोर्ड तो वैसे भी कोई क्या देगा पैसा giveaway वाले कीबोर्ड का ठीक है तो फिर भी मैं इसकी तारीफ कर रहा है क्योंकि मुझे personally यह keyboard बहुत पसंद आ गया है और देखो म इसके बारे में बताई चुका हूँ कि ब्राव सुचिस के साथ आता है बहुत ही सेक्सी केबोर्ड है ब्रेड़ेट केबल वगएरा वगएरा सब में बता चुका हूँ केबल लेंथ भी बहुत अच्छी है n की रोलोवर RGB वो सब तो ही है वो मुझे बताने की ज़रूत नही और वही कौन है इसका मेरे को तो वही कौन लगा पहली बात देखो मुझे गाई इसका एक ही कौन लगा और वह कौन यह है कि भाया इसके अंदर जो RGB है वो पर की RGB नहीं है मतलब अगर आपकी जो Escape F1 F2 F3 वाली जो फूरी कीबोर्ड की उपर की सब से उपर वाली लाइन है वह रेड कलर की है या पिंग कलर कि है जो भी है वो ऑरंज ट्राइप का जो भी कलर है वो ठीक है वो चैंज नई होगा वो ओररंज यह तो और एगी उसके निच्छे वाली जो लाइन है वह अट शु पी फिर वो इन जो लाइन है वो यलो गलर कि तो यलो रहेगी और सबसे निच्चे वाली जो लाइन है जो कि आपको सेम प्राइस के अंदर शाहित Cosmic Byte के कुछ कीबोर जाते हैं उनके अंदर मिल जाती है सरकल का कीबोर थोड़ से महेंगा है लेकिन उसके अंदर मिल जाती है बस इसको छोड़के इसके अंदर सारे फीचर्स है लेकिन अगर आपको परकी RGB से फरक नहीं पड़ता आपको बस RGB चाहिए थी जो कि है ठीक है? तो आपके लिए यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही लगता है मुझे लगता है आपको इसके घुमें RGB फगरा बता देता हूँ RGB effects के लिए इसके में क्या क्या है कि आपका फंक्शन की है और फंक्शन की के साथ इसमें बहुत सारे effects दिये गए है जैसे function key और print screen आप दबाओगे तो कुछ effect आएगा आप function key plus scroll lock दबाओगे तो कुछ effect आएगा आप function key plus insert home page up delete यह सब दबाओगे अलग अलग buttons तो अलग अलग functions आएगे ठीक है मतलब functions ने आएगे अलग अलग वो चलींगे क्या बोतियां से effects चलींगे किसी में आपके RGB जो है वो अलग तरीके से glow करीगी किसी में आपके RGB जो है वो बिलिंग करती रहेगी किसी में waves आएगी किसी में यह glow fade, glow fade होगा तो इस टाइप के कुछ अलग अलग इसमें RGB effects दिये वे हैं और इसमें आपको कुछ multimedia keys दिवी हैं जैसे my computer खोलने के लिए volume up, volume down के लिए तो आपकी F1, F2 वाली keys है उसको आप function key के साथ दबाऊगे तो वो multiple actions करेंगी ठीक है वो सब दिया हुआ है, ऊपर से आप जैसी function key plus end दबाऊगे तो आपकी RGB बंद हो जाएगा अगर आपको RGB से distraction होता है तो आप RGB बिल्कुल बंद कर सकते हो आप इसके windows key lock का button दबाऊगे कि जैसे आप game खेलते हो गेम में कभी कभी गलती से windows key key दब जाते हो तो game minimize हो जाता है तो windows की आप lock कर सकते हो कि windows key key दबाऊगे तो कुछ खुलेगा नहीं वो आप कर सकते हो और इसमें fn plus page down और उसके बाद फिर fn plus one numpad में जो one होता है उसको दबाऊगे तो आप खुद की इसमें custom profile सेफ कर सकते हो जैसे for example आप PUBG खेल लो अब PUBG में क्या है 12 जो button है 12 ऊपर के number में से उससे आप weapon switch करोगे PUBG emulator की में बात कर रहा हूं ठीक है PC वाले PUBG में क्या पता control सा लगो example दे रहा हूं मैं ठीक है और WASD से दो दो जाओगे control तो छोड़ दो c से crouch है और z से वो पुरा निचे लेट जाता है जो भी उसको बोलते है ठीक है और space से वो jump मारता है और क्या है और तो कुछ है R से reload और F से pick up वगएरा करता है FGH जो भी है तो अगर आप चाहते हों कि आप PUBG खेल रहे हो और आपके सिर्फ WASD, FGH, C, Z, space और 1, 2 पर के buttons ये सब ही इनमें लाइट जले बाकि सारे keys बंद हो जाए ठीक है उनकी RGB काम न टाइपिंग के लिए आपका QWERTY, WASD जो भी आपके alphabets की है उनको आप इसके अंदर पहले से वो profile save आप function की प्लस numpad में 1, 2, 3 दबाइए आप अलग-अलग functions दिये में इसके अंदर एक इसके अंदर जो आपके competitive games होते हैं CSGO वाली एक profile इसके अंदर CSGO में जैसे आपको WASD, escape वगएरा की जरुत पढ़ती है तो सिर्फ उनकीज में light जलीगी तो उस टाइप के इसके अंदर profiles पहले से दीवी हैं कुछ effects इसके अंदर दिये हैं वह आप चेक कर सकते हो ठीक है तो यह सब आपको इसके अंदर मिल जाते हैं ठीक है उसके बाद अगर आपको sound check करनी है कि कि भाईया यह चेरी MX की sound कैसी है केल ब्लू की sound कैसी है और केल ब्राउन की sound कैसी है तो आप मैंने देखो आप खुद देखो मैंने वीडियो में चेक किया हुआ है जो मेरा नीचे रखावा keyboard है यह तो मेरा circle का है circle squadron M, ठीक है circle squadron M और इसमें है kale blue switches और उपर जो रखावा ह यह आपका red gear वाले जिसके अंदर है kale brown switches आप sound compare कर सकते हो देख सकते हो आपको कौन सा पसंद है कौन सा नहीं है compare करो पसंद आता है तो ले लो और अगर देखो अगर तुम मैंसे कोई giveaway में जिसने पाट लिया वा है तो अगर आप जीतते हो तो उन मेंसे किसी एक को मिल अगर आपको यह जीतना है तो आप उस पार्ट ले सकते हो ठीक है मतलब इंडियन सेट अपवर्स में और अगर आपको कीबोड वैसे खरीदना है तो Amazon पे यह 3000 की प्राइस पर है मतलब 2995 तो 2995 रुपे में आप इस कीबोड लेने की खुशी में और डिस्रिप्शन में Amazon क जाके कोई और शॉपिंग कीजिए और चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं बिल्कुल कोई टेंशन वाली बात नहीं प्लीज जाकर Amazon खोलिए कुछ भी शॉपिंग कीजिए फोन खरीदो से लगती है माउस पैड खरीदो फोन के लिए कवर खरीदो माउस खरीदो मॉनिटर्स बात लीजिए कुछ दिनों में फिर इसके रिजल्ट्स आने शुरू हो जाएंगे फिर बात में मत बोलना कि मुझे पता नहीं चला ठीक है तो जिसने देना है वो दे दो नहीं देना मत दो धन्यवाद बाई बाई जया माता दी झाला नहीं दे अविता है वाद पन्यवाद बौलना कि मुछ दो जाहीं विताओर्स आना कि रिसलों में औाला रिसाम distinguished में ट माद वराद आने लग्गानिकी मत चिएक सब्सक्त्यक गूर्स सेलों मीamous लuis टेना में विसत्कर मामी आना कि प alludedूयाँ कि लादा吗 लाष्प करते हैं